दिल्ली में एक कोचिंग के बेसमेंट में पानी भरा और तीन छात्रों की मौत हो गई। घटना के बाद यूपीएससी की तैयारी करने वाले छात्र विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। इस मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ आम आदमी पार्टी के नेता और दिल्ली सरकार में मंत्री सौरभ भारद्वाज जी हैं। सौरभ जी, मेरा पहला सवाल है कि इस घटना के लिए जिम्मेदार कौन?
देखिए, ये तो आप एक पॉलिटिकल आदमी से पूछेंगे तो इसका जवाब आपको सही नहीं मिलेगा। मुझे लगता है कि इसके लिए तो सबसे बेहतर ये होगा कि जो जांच अब केंद्र सरकार खुद करा रही है वो जांच हो जाए, उसके रिजल्ट्स आ जाएं और जो भी दोषी हो उसको मेरे हिसाब से जो है सज़ा मिलनी चाहिए। क्योंकि मेरा विभाग नहीं है तो मैं डायरेक्टली आपको ये भी नहीं कह सकता कि भाई इस विभाग में ऐसा हुआ होगा, ये हुआ होगा। ठीक है, मैं इस मामले में जब जब बोला, इसलिए बोला क्योंकि जो वाटर लॉगिंग की मीटिंग्स मंत्रियों द्वारा जून के महीने में ली गई, पहले 10 जून को ली गई, फिर 28 जून को ली गई, मेरे द्वारा एक मीटिंग 13 फरवरी को ली गई, सर्दियों में हमने वाटर लॉगिंग की मीटिंग शुरू कर दी थी। तो मुझे उस मीटिंग्स का अंदाज़ा है कि उसके अंदर क्या बातचीत हमने अधिकारियों से की। और इत्तेफाकन दो जो मीटिंग्स हैं, छः, दस जून की और 28 जून की, वो हमने वीडियो रिकॉर्ड कराई थी सामने कैमरा लगा के। तो उसमें साफ देखा जा रहा है कि जो डीसिल्टिंग शहर में क्लेम की जा रही थी डिपार्टमेंट द्वारा कि साहब इतना परसेंट डीसिल्टिंग हो गया, इतना परसेंट डीसिल्टिंग हुआ, उसमें मैंने सिर्फ ये पूछा कि भाई ये डीसिल्टिंग क्या टेंडर दिए जा रहे हैं, ठेके दिए जा रहे हैं? उन्होंने बोला हाँ ठेके दिए जा रहे हैं। तो अगर ठेके पे डीसिल्टिंग कराई जा रही है, यानी कि कॉन्ट्रैक्ट दे के डीसिल्टिंग कराई जा रही है, फिर तो आपको सिर्फ डीसिल्टिंग हो रही है ये इंश्योर करना है, आपको तो डीसिल्टिंग करनी भी नहीं है। आपको सिर्फ ये देखना है कि जिस चीज़ का करोड़ों रुपया हम ठेकेदारों को दे रहे हैं वो डीसिल्टिंग हो भी रही है नहीं हो रही है। और मैंने उनको ये कहा कि भाई मेरे हिसाब से तो डीसिल्टिंग शहर में नहीं हो रही है, ये जो आंकड़े आप दिखा रहे हो ये कागज़ के आंकड़े हैं।
सर, आपने डिसल्टिंग की बात की, लेकिन दिल्ली सरकार में आप हैं, पीडब्ल्यूडी मंत्रालय आपके पास है, MCD जी जी मतलब आपकी सरकार के पास है, MCD आपके पास है, दिल्ली जल बोर्ड आपके पास है।
जी, मेरे पास नहीं है, आतिशी के पास है। जी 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 बिल्कुल।
ऐसे में जनता आपसे क्या उम्मीद रखे कि उन उनको क्या मिलेगा, क्योंकि सब कुछ तो अभी आपके पास है दिल्ली में, और जो छात्र विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, जिन्होंने अपनों को खोया, वो आपसे जवाब चाहते हैं कि जब सब कुछ आपके पास है तो वो किसके पास जाएं।
देखिए, छात्र जो जवाब मांग रहे हैं, छात्र तो MCD कमिश्नर की मांग कर रहे हैं वहाँ पे। छात्रों की बात तो मैं कई बार वीडियो पे, टीवी पे सुन चुका। छात्रों की बड़ी समस्या ये है, जो मुझे इतने सारे वीडियोस मैंने देखे, कल एलजी गए थे वहाँ पे, एलजी का भी विरोध हुआ। छात्र एलजी साहब की बात नहीं सुनना चाहते थे, एलजी की हुटिंग हुई, go back LG, go back LG के नारे लगाए गए। छात्रों का ये मानना है कि जो कोचिंग इंस्टीट्यूट्स हैं वो बेसमेंट्स के अंदर कमर्शियल एक्टिविटी कर रहे हैं, करोड़ों रुपए की कमाई कर रहे हैं, इनके ऊपर कुछ रेगुलेशन हो। और हमारा भी मानना है, आज संजय सिंह जो हमारे सांसद हैं और उनके साथ हमारे जितने भी सांसद हैं राज्यसभा के, लोकसभा के, आज संसद में इस बात को उठा रहे हैं कि जिस तरीके से स्कूलों के ऊपर एक रेगुलेशन है, जैसे स्कूल के अंदर अगर आप बिल्डिंग बनाते हैं तो उसका एक रेगुलेशन है, कितनी बिल्डिंग बन सकती है, कितने फ्लोर की बन सकती है, उसके अंदर कितने बच्चे पढ़ सकते हैं, टीचर वर्सेस बच्चों का क्या रेशो हो सकता है, फीस की कितनी रेगुलेशन रेगुलेट करी जाती है, उसी तरीके से कोचिंग इंस्टीट्यूट्स की रेगुलेशन मुझे लगता है अब एक वक्त की बहुत बड़ी मांग है।
लेकिन इन कोचिंग, जो अवैध कोचिंग आप बता रहे हैं, अवैध बेसमेंट में चल रही है, ये आज से तो चल नहीं रही, ये पहले भी चलती थी जी।
बीसियों सालों से चल रही है, बीसियों सालों से।
और इसी कोचिंग को लेकर आपने देखा होगा पहले भी शिकायत दर्ज कराई गई थी, लेकिन MCD की तरफ से कोई कार्रवाई नहीं हुई। तो फिर आप लोग आज भी कई कोचिंग देखोगे आप बेसमेंट में है, Library है, तो आज भी आप उन पर एक्शन क्यों नहीं ले रहे हैं और उनके लिए आप क्या कर रहे हैं, और पहले जो घटना से पहले करना चाहिए था वो आपने क्यों नहीं किया?
देखिए, मैंने आई थिंक आपने वीडियोस देखे होंगे, मैंने तो ट्विटर पे वीडियोस डाले हैं, आपने नहीं देखे तो आप एक बार देखिएगा और आप अपने सभी श्रोताओं को बोलिएगा कि मैंने अपने एक्स ट्विटर हैंडल के ऊपर वीडियोस डाले हैं मीटिंग्स के, जिसके अंदर मंत्री आदेश दे रहा है और एक नहीं चार चार मंत्री बैठ के आदेश दे रहे हैं और अफसर उन आदेशों को नहीं मान रहे हैं। उसी तरीके से MCD में मेयर ने कई आदेश दिए, जैसे दिल्ली के अंदर कई मामलों के लिए मेयर ने लिखित आदेश दिए, हाउस ने रेजोल्यूशन पास किए, उसके बावजूद जो है कमिश्नर नहीं मान रही। अब वो अगर अफसर मेरी बात नहीं मान रहा, मैं क्या कर सकता हूँ? मैं सिर्फ उसकी वीडियो बना के आप लोगों को दिखा सकता हूँ बस। ना मैं उसको ट्रांसफर कर सकता, ना मैं उसको शोकॉज कर सकता, ना मैं उसको सस्पेंड कर सकता, मैं उसका कुछ भी नहीं कर सकता। यहाँ तक कि जो उसका एनुअल अप्रेजल भी होता है ना, उसकी जो एसीआर रिपोर्ट होती है वो भी मैं नहीं लिखता।
18 जून को शैली ओबराय जो MCD की मेयर हैं, उन्होंने कहा था कि नालों की साफ सफाई का काम 90% तक पूरा हो गया है और दिल्ली में जो मानसून है उसको दिल्ली वाले एंजॉय करेंगे और सारा काम हो गया है।
गलती है उनकी।
और जब घटना हो गई उसके बाद आप बोलते हैं कि साफ सफाई में मिली भगत थी, भ्रष्टाचार हुआ है इसलिए साफ सफाई नहीं हुई। तो आप बताइए सच कौन बोल रहा है और किसकी साजिश थी? क्या आप सही हैं या शैली ओबराय सही हैं?
देखिए, मैं तो आपको आज का वीडियो नहीं दिखा रहा, मैं तो आपको 28 जून का वीडियो दिखा रहा हूँ और 10 जून का वीडियो दिखा रहा हूँ, और वो वीडियो मैं आज तो मैन्युफैक्चर कर नहीं सकता। मैं तो आपको पुराने कागज़ दिखा रहा हूँ, मैं आपको मई की चिट्ठियाँ दिखा रहा हूँ कि मई से, बल्कि मैं फरवरी का बोल रहा हूँ आपको, फरवरी में पहली मीटिंग ली है मैंने 13 फरवरी को, मई में मैंने रिपोर्ट मांगी, उसके बाद जून में मैंने रिपोर्ट मांगी, रिपोर्ट नहीं दी गई तो मैंने, सुनिए, चीफ सेक्रेटरी की शिकायत केंद्रीय गृह मंत्रालय में करी है मैंने एमएचए की शिकायत, मैं मैंने मैन्युफैक्चर कोई ना कर सकता हूँ, वो तो सारी चिट्ठियाँ गई हुई हैं। और मैं पूरी कन्विक्शन से कह रहा हूँ कि ये जो डिसिल्टिंग के दावे किए गए वो गलत हैं, झूठे हैं। अब क्या होता है जब ये दावे चिट जो है ना, ये बड़ी बड़ी मोटी मोटी फाइल बना के जब अफसर देते हैं, उसमें फोटो वोटो लगा के देते हैं, तो अच्छे अच्छे लोग बेवकूफ़ बन जाते हैं। शैली ओबरॉय क्या चीज़ है, दिल्ली हाई कोर्ट को इन्होंने बेवकूफ़ बना दिया।
ये जो डीसिल्टिंग का स्टेटस इन्होंने शैली ओबरॉय को दिया है, यही डीसिल्टिंग का स्टेटस इस राज्य के मुख्य सचिव नरेश कुमार ने दिल्ली हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को दिया है कि हमने सब डीसिल्ट कर दिया।
एक सवाल मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को लेकर भी है। अरविंद केजरीवाल इस समय जेल में हैं और इतनी बड़ी घटना हो गई और वो अभी भी जेल में हैं, जेल से सरकार चल रही है। तो सवाल उठ रहा है कि इस वक्त वो जेल से क्यों सरकार चला रहे हैं, क्या उन्हें इस्तीफ़ा नहीं देना चाहिए और क्या कोई कैबिनेट मीटिंग हुई और उनका और आपका कम्युनिकेशन कैसे हो पा रहा है इस इतनी बड़ी घटना के बाद?
वो तो उनका रेगुलर जो है, उनकी जो है वीडियो कॉल होती है, उसके अंदर हमारे लोग हिस्सा लेते हैं। फिर हमारे लोग जो है उनसे मिलने हफ्ते में दो तीन बार जो है आतिशी जाती है, उनसे मिलने जाती है। रेगुलर कम्युनिकेशन है। और ये जो जेल की बात है कि वो जेल में हैं और अब उनको इस्तीफ़ा दे देना चाहिए, इसके बारे में कई बार हाई कोर्ट के अंदर भारतीय जनता पार्टी से संबंधित लोग गए, बल्कि सेंट्रल गवर्नमेंट के जो सबसे बड़े वकील हैं उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में भी ये बात रखी और सुप्रीम कोर्ट ने कहा नहीं, ऐसा कोई कानून नहीं है कि उनको अगर आपने बिना किसी चीज़ को साबित किए जेल में डाल दिया है तो उनको आप इस्तीफ़ा दें, ऐसा कोई कानून नहीं है। और मुझे लगता है कि अब उनकी ईडी से तो बेल हो ही गई है। ये तो केंद्र सरकार का षड्यंत्र है कि उसी मामले में, जिस मामले में ईडी से बेल हो गई है, पीएमएलए में बेल हो गई है, उसी मामले में अगले दिन जो है इन्होंने सीबीआई में गिरफ्तार कर लिया। तो it's a matter of time, कुछ दिनों के अंदर जो है सीबीआई के अंदर जब ये पूरा मामला सुन लिया जाएगा तो इसमें भी बेल हो जाएगी।
आप BJP की बात कर रहे हैं, BJP संसद से लेकर बाहर भी बोल रही है कि फिर आम आदमी पार्टी है क्यों, अगर वो कुछ नहीं कर पा रहे तो उन्हें सत्ता से हट जाना चाहिए।
हाँ, तो जनता हटाएगी ना, BJP हटाने से कोई ना होता है। BJP के पेट में दर्द ही तो ये है, पच्चीस साल से सत्ता के बाहर बैठे हैं और यही स्ट्रैटेजी है कि आम आदमी पार्टी के हाथ बांध दो, पैर बांध दो और फिर उनको जो है दरिया में फेंक दो और बोलो कि तैर के दिखाओ। और देखो आम आदमी पार्टी तैर नहीं पा रही, देखो आम आदमी पार्टी डूब गई, इसलिए आप BJP को चुन लो। लोग कभी नहीं चुनेंगे।